प्रदानमंत्री नरीनर मोदी ने आज होशंगबाद लोकसभा छेतर के पीपरिया में जनसभा को संबोधित किया इस दोरान उन्हें ने कहा कि प्रदानसभा चुनाव में मद्रप्रदेश ने पूरे देश को चौका दिया है खुशंगबाद से जो लहर उठी वह पूरे देश में फैल गई है पूरे देश से बस एक ही आवाज आ रही है देश के हर कोने में फिर एक बार मोदी सरकार पीएम मोदी ने कहा कि आज सम्विधान नर्बाता बाबा साहिब अंबेटकर की जोयनती है उनका जन्म स्थान मउ यहां से जादा दूर नहीं है हमें उन्हें वह सम्मान देने का स्वभाग मिला है जो कॉंग्रेस पार्टी ने उन्हें कभी नहीं दिया बाबा साहब के बनाए गए सम्विधान के कारण ही आज एक गरीब मा का बेटा मोदी तीसरी बार सेवा करने के लिए आपका अशिरवाद मांग रहा है पीम मोदी ने कहा कि आने वाले समय में तीन करोड घर बनाने का हमने संकल्प लिया है दिव्यांगों को भी इसका लाव मिलेगा यहां होशंगबाद के किसानों को भी गरीब करीब चार सो करोड रुपए किसान सम्मान निदी के मिले हैं आने वाले पांच साल में ये पीम किसान सम्मान निदी चालू रहेगी, करिब दो हजार करोड रुपए या के किसानों के पास आएगी, गरीब को मुफ्त राशन ऐसे ही मिलता रहेगा, पांच लाख तक कम मुफ्त इलास चालू रहेगा, ये भी मोदी की गारंटी है आज देश के इतिहास का बहुत बड़ा दीन है आज संबिदान निर्माता बाबा साब आमबेर करकी जन्म जैंती है उनकी जल्म सली महू यहां से ज़्यादा दूर नहीं है महू में उनका घर हो, या देश विदेश में वे जहां भी रहे उन स्थानों पर और उन स्थानों को पंच तिर्थ के रुप में विशित करने का सवभाग्य भाजपा सरकार को मिला है जो सम्मान कॉंग्रेस पार्टी ने उनको कभी नहीं दिया वो सम्मान करने का सवभाग्य हमें मिला है और कॉंग्रेस जैसी पार्टी ने हमेशा बाबा साहब को अपमानित करने का ही काम किया है बाबा साहब ने जो सम्मिदान बनाया है उसके कारण ही आज गरीब मा का ये बेटा मोदी आपसे तीसरी बार सेवा का आशिरवाद मांग रहा है आपसे का सुट और जो सम्मिदान बनाया है